Welcome everyone. आज का जो हमारा लेक्चर है वह बालगोबिन भगत। इस पाठ में जो बाल गोविंद जी हैं उनका चरित्र चित्रण कैसे करेंगे, यह प्रश्न कई बार आपके एग्जाम में आ जाता है और इसमें कुछ पाठ से संबंधित महत्वपूर्ण बातें भी बताई गई हैं जो आपको जानना जरूरी है। तो अगर हम इनके परिचय की बात करें तो ये गृहस्थी थे और स्वभाव से साधु थे वो, और आयु जो थी उनकी साठ वर्ष से ऊपर थी। उनकी पत्नी नहीं थी। उनके परिवार में एक बेटा था और उनकी पत्नी थी। इनका व्यक्तित्व मझोले कद का और गोरा व्यक्तित्व था। इनके बाल सफ़ेद थे और लंबी दाढ़ी नहीं रखते थे। सफ़ेद बालों के कारण इनके चेहरे पर काफ़ी तेज या चमक दिखाई देती थी। वेशभूषा की बात करें तो ये शरीर पर उतने ही कपड़े पहनते थे जितने शरीर के लिए आवश्यक हों। कमर पर एक लंगोटी और सिर पर कनफटी टोपी पहना करते थे। सर्दियों में काली कंबली और माथे पर रामानंदी चंदन का टीका लगाते थे। टीका नाक से शुरू होकर के ऊपर तक जाता था। गले में तुलसी की जड़ों की माला भी पहना करते थे। उनका व्यवसाय खेतीबाड़ी था और वे एक किसान थे। खेत में वो धान की फसल उगाया करते थे। वह कबीर के भगत थे और कबीर जी के आदर्शों को उन्होंने अपने जीवन में अपना रखा था। उन्हीं की शिक्षाओं पर अमल भी वह किया करते थे। भगत जी मानते थे कि उनका जो कुछ भी है वह सब कबीर जी की देन है। मधुर गायक के रूप में इनकी बात करें तो यह है मधुर गाना गाया करते थे। कबीर जी के पद भी वो गाते थे। बालगोबिन भगत के संगीत का जादू सबको झूमने के लिए मजबूर कर दिया करता था। संतोषी वृत्ति के व्यक्ति, इस मुख्य बिंदु पर हम बात करें तो उनकी प्रवृत्ति बहुत ही संतोषी थी और वो अपनी आवश्यकताओं को सीमित रखते थे। खाना भी जो एक्स्ट्रा बच जाता था वो मंदिर में पहुंचा देते थे, यानी कि जो खेत में पैदा होता था उसमें से जो बच गया वो मठ में पहुंचा दिया करते थे। परमात्मा से प्रेम, इस बिंदु की बात करें तो वह परमात्मा के निराकार रूप को मानते थे, यानी परमात्मा का कोई आकार नहीं होता है। उन्होंने मृत्यु की सच्चाई को जान लिया था और उन्हें पता था कि शरीर में से आत्मा निकल करके परमात्मा में मिल जाती है, इसलिए परमात्मा से प्रेम करना चाहिए।
मोह माया से दूर, इस मुख्य बिंदु की बात करें तो वह सांसारिक मोह माया से दूर थे। जब उनके इकलौते बेटे की मृत्यु होती है वह तो शोक नहीं मनाते हैं, बल्कि आनंद मनाने के लिए कहते हैं, क्योंकि आत्मा शरीर से मुक्त होकर के परमात्मा से मिल गई थी। और पत्नी, जो लड़के की पत्नी थी, उसको भी समझाते हैं कि तुम रो मत, क्योंकि इसकी आत्मा जो है वो परमात्मा से मिली है, इसलिए उत्सव मनाओ। नियमों पर दृढ़, इस पॉइंट की बात करें तो वो अपने नियमों पर दृढ़ थे, यानी कि अड़िग थे। गंगा स्नान जाते थे तो मार्ग में कुछ भी नहीं खाते थे, उन्हें आने जाने में चार पाँच दिन लग जाते थे और उनकी बीमारी में भी वो काफ़ी नियम से रहते थे। सामाजिक परंपराओं के विरोधी, इस मुख्य बिंदु की बात करें तो वो सामाजिक परंपराओं के विरोधी हैं, जैसे कि आप पाठ पढ़ भी चुके हैं। तो जब उनके बेटे की मृत्यु होती है तो सारे जो क्रियाक्रम हैं उसकी पुत्र वधू से करवाते हैं और पुत्र वधू को पुनर्विवाह के लिए मजबूर भी करते हैं और वे उसे अपने पास रखकर उसके मन को मरता हुआ नहीं देख सकते हैं, इसलिए कुछ सामाजिक मान्यताओं को वो नहीं मानते हैं। इस प्रकार से बालगोबिन का चरित्र उनके साधुत्व को बताता है और इसमें आपकी काफ़ी सारी मुख्य बातें भी इस पाठ की आ गई हैं। इनसे संबंधित काफ़ी प्रश्न भी आपके एग्जाम्स में आपको मिल जाएंगे, जैसे कि वह किस प्रकार का चंदन लगाते थे या उनकी गले में माला कैसी होती थी, उनके व्यक्तित्व के प्रश्न भी आ जाते हैं, उनकी गायकी या परमात्मा से प्रेम के प्रश्न भी आ जाते हैं। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल बटन को प्रेस करना ना भूलें, जिससे सभी जो आपके वीडियोस हैं उसके नोटिफिकेशंस आपको समय पर मिल जाएं। Thank you for watching.